नमस्कार दोस्तों, चुनावी वर्ष 2024 में निर्मला सीतारमन जी के द्वारा अंतरिम बजट 2024-25 पेश कर दिया गया है। पिछले वर्ष की तरह इस बजट में भी सरकार का फोकस सेफ्टी और वंदे भारत ट्रेनों पर रहेगा। रेलवे के द्वारा वित्त मंत्री जी के अनुसार तीन प्रमुख आर्थिक रेल गलियारा कार्यक्रम क्रियान्वित किए जाएँगे। इनमें पहला ऊर्जा और खनिज सीमेंट गलियारा, दूसरा पोर्ट संपर्क गलियारा और तीसरा अधिक यातायात वाला गलियारा यह भविष्य में बनाए जाएँगे। साथ ही उन्होंने पिछले बजट से कुछ ज़्यादा बजट आवंटन रेलवे के विभिन्न प्रोग्रामों जैसे कि आमान परिवर्तन, नई लाइन, डबलिंग और ट्रैफिक फैसिलिटी उपलब्ध कराने, rolling stock, road safety work आदि के लिए उपलब्ध कराया। अभी हालाँकि जो फाइनल पिंक बुक है वह प्रकाशित नहीं हो पाई है, इसलिए हम आपको उसकी जानकारी नहीं दे पा रहे हैं। फिलहाल में जो एकीकृत जानकारी आई है उसके अनुसार हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किन प्रोजेक्टों को कितना बजट प्राप्त हुआ होगा। नई लाइनों की बात करें तो नई लाइनों को पिछले वर्ष चौंतीस हज़ार चार सौ दस करोड़ रुपए आवंटित किए गए थे, इस वर्ष छत्तीस हज़ार इक्यानवे करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। वहीं आमान परिवर्तन की परियोजनाओं को पिछले वर्ष चार हज़ार दो सौ अठहत्तर करोड़ रुपए आवंटित हुए थे, इस वर्ष चार हज़ार पाँच सौ तैंतीस करोड़ रुपए आवंटित किए जा रहे हैं। वहीं दोहरीकरण परियोजनाओं को पैंतीस हज़ार छियालीस करोड़ रुपए पिछले वर्ष, इस वर्ष तीस हज़ार करोड़ रुपए आवंटित किए जा रहे हैं। वहीं यार्ड रिमॉडलिंग और यातायात सुविधाओं के लिए पिछले वर्ष 7,808 करोड़ रुपए आवंटित हुए थे, इस वर्ष 8,650 करोड़ रुपए आवंटित किए जा रहे हैं। वहीं रोलिंग स्टॉक के लिए पिछले वर्ष चालीस हज़ार तीन सौ पंचानवे करोड़ रुपए मिले थे, इस वर्ष इकतालीस हज़ार छियासी करोड़ रुपए प्राप्त किए जाएँगे। वहीं लेवल क्रॉसिंग पर रोड सेफ्टी कार्यों के लिए पिछले वर्ष पाँच सौ इक्यावन करोड़ रुपए मिले थे, इस वर्ष 700 करोड़ रुपए इसके लिए प्राप्त होंगे। वहीं रोड ओवरब्रिज और अंडरब्रिज के लिए पिछले वर्ष छह हज़ार दो सौ संतानवे करोड़ रुपए मिले थे, इस वर्ष 9,506 करोड़ रुपए का आवंटन इस पर किया गया। वहीं ट्रैक रिन्यूअल की भी राशि बढ़ी है, पिछले वर्ष 16,826 करोड़ रुपए आवंटन प्राप्त हुआ था, इस वर्ष सत्रह हज़ार एक सौ पचास करोड़ रुपए आवंटन मिला है। वहीं ब्रिज बनाने, टनल बनाने, अप्रोच बनाने के लिए 2000 करोड़ रुपए पिछले वर्ष की तुलना में दो हज़ार अट्ठासी करोड़ रुपए इस वर्ष आवंटित हुआ है। वहीं इलेक्ट्रिफिकेशन प्रोजेक्टों के लिए 8,360 करोड़ पिछले वर्ष की तुलना में 6,500 करोड़ रुपए इस वर्ष का आवंटन रेलवे के विभिन्न प्रोजेक्टों के लिए किया गया है। और यात्री सुविधाओं के लिए पिछले वर्ष आवंटित 9,618 करोड़ की तुलना में इस वर्ष सोलह हज़ार तीन सौ इक्यावन करोड़ रुपए का भारी भरकम आवंटन हुआ, यानी कि सात हज़ार करोड़ रुपए की सीधे इसमें वृद्धि देखी जा रही है। यह विभिन्न स्टेशनों पर निर्माण कार्य जो चल रहे हैं, अमृत योजना, स्टेशन रीडेवलपमेंट आदि और अन्य सुख सुविधा यात्रियों के लिए जो जुटाई जाती है उसके लिए उपयोग किया जाता है। स्थिति जो पिंक बुक प्राप्त होते ही क्लियर हो जाएगी। फिलहाल में यह प्रारंभिक एकीकृत आंकड़े निकलकर सामने आए हैं, जो कि विभिन्न परियोजनाएं पूरे देश में विभिन्न रेलवे की चल रही है उनके लिए हैं। और भी जानकारी निकलकर जो भी सामने आती है हम आप सभी के समक्ष तुरंत अवगत कराएंगे। हमारे चैनल के साथ में जुड़े रहें। आप सभी का धन्यवाद।